हाय फ्रेंड्स फ्रेंड्स आज हम बात करेंगे young Girls में पीरियड्स का आना। क्यों आज बच्चों को आठ या नौ साल की एज में ही पीरियड्स आने स्टार्ट हो गए हैं? फ्रेंड्स, इसका क्या कारण है? क्या ऐसा हमारा खान पान चेंज हुआ है या क्या हमारा lifestyle चेंज हुआ है? कितने छोटे बच्चे जो उनकी एज खेलने कूदने के उस समय बच्चे को इस प्रॉब्लम से जूझना पड़ रहा है। फ्रेंड्स, अगर आज से हम 10 या 15 साल पीछे जाएँ तो उस समय एक जो नॉर्मल एज होती थी पीरियड्स की, वो चौदह या पंद्रह साल के गर्ल्स को जो है पीरियड स्टार्ट होते थे। और उस समय वो बच्चा इतना मेच्योर होता था कि जो उस समय उस चीज़ को समझ भी पाता था और इजली उसको हैंडल भी कर सकते थे। बट आज जो आठ नौ साल के बच्चों को डेट आ रही है तो वो बच्चा समझ नहीं पाता, इतने छोटे एज में बच्चा एकदम से अपने आप को मेच्योर फील करना शुरू कर देता है। और एक पेरेंट्स के लिए बच्चे की सेफ्टी का ध्यान रखना गर्ल्स के, वो एक बड़ा मुश्किल का हो गया। तो फ्रेंड्स, ऐसा क्या हमारे खान पान में चेंज आया या क्या हमने ऐसा lifestyle चेंज किया कि आज हमारे इतने छोटे छोटे बच्चों के साथ ये प्रॉब्लम स्टार्ट हो गई है कि जिसका कारण आज पेरेंट्स नहीं समझ पा रहे हैं। एंड जब बच्चे के एज आठ या नौ साल में पीरियड स्टार्ट हो रहे हैं तो वो जल्दी बंद भी उसी तरह से हो रहे हैं, क्योंकि तीस या पैंतीस साल के एज में बच्चों का जो है मोनोपॉज मोनोपॉज की जो प्रॉब्लम है वो स्टार्ट होनी शुरू हो जाती है, जो कि आज से दस साल पहले जो है पचास या बावन साल के एज में स्टार्ट होते थे। तो फ्रेंड्स, अगर आज हम देखें कि आज हमारे बच्चे 28 से 30 साल के एज में ही मैरिज करना प्रेफर करते हैं और 30 से 35 साल के एज में ही उनकी डेट बंद हो रही है, तो किस तरह से बच्चे कंसीव करेंगे और कैसे आगे उनके बच्चे हो पाएंगे? तो ये प्रॉब्लम शायद फ्रेंड्स हम जितना समझ नहीं पा रहे हैं उससे भी कहीं ज़्यादा बड़ी है। हमें इस समय देखना होगा कि हम अपने बच्चों को ऐसा क्या फूड दें और क्या फूड नहीं दें खाने में बच्चे को, जिसकी वजह से ये प्रॉब्लम ना स्टार्ट हो। एक तो फ्रेंड्स, हमें आज के डेट में देखना है कि बच्चे जो जंक फूड खा रहे हैं बहुत ज़्यादा, उसमें भी स्पाइसेस ज़्यादा होते हैं, सॉसेस ज़्यादा होती है, चिली सॉस और सोया सॉस आपके, जिनकी तासीर काफ़ी गर्म होती है। तो फ्रेंड्स, पहले हमारी मदर या हमारी दादी वगैरह कहती थी कि गर्ल्स को बहुत ज़्यादा गर्म चीज़ें स्टार्टिंग में नहीं देनी चाहिए, तो क्योंकि उनकी डेट जो है वो जल्दी आने शुरू हो जाते हैं। तो उसका कारण कहीं ना कहीं यही होता था कि गर्ल्स को ज़्यादा गर्म चीज़ें नहीं दी जाती थी, जिससे उनकी डेट जल्दी नहीं आई, क्योंकि जितनी जल्दी डेट आएगी बच्चे के लिए उतनी ही प्रॉब्लम हो जाती है। एक नॉर्मल एज जो चौदह या पंद्रह साल है वो बिल्कुल परफेक्ट एज है बच्चे के पीरियड स्टार्ट होने के। उस समय बच्चा मेच्योर भी है, उसकी बॉडी भी तैयार है उस उस चीज़ को झेलने के लिए। सेकंड जो आज के टाइम में सबसे बड़ी प्रॉब्लम है वो है मिल्क।
फ्रेंड्स, बहुत से पेरेंट्स आज के डेट में भी सोचते हैं कि अगर हम बच्चे को दूध ज़्यादा दे रहे हैं तो उससे बच्चे को कैल्शियम बहुत ज़्यादा मिल रहा है। आजकल के टाइम में जो गायों से हमें या भैंस से हमें दूध मिल रहा है उससे कैल्शियम तो ज़रूर मिल रहा है, बट हमारी बॉडी उसको अब्जॉर्ब नहीं कर रही है। हमारी बॉडी को उतना कैल्शियम जितना मिलता था पहले उतना नहीं मिल पा रहा, क्योंकि गाय भैंसों के खाने की बिल्कुल चेंज हो चुके हैं। पहले के लोग उनको चने या उनके जो चारा होता था वो बिल्कुल अलग होता था, बट आजकल जो उनको ज़्यादा दूध देने के लिए हार्मोन्स के इंजेक्शन दे रहे हैं या मेडिसिन्स खिला रहे हैं या उनके चारे में चेंज कर दिया है काफ़ी ज़्यादा, वो कहीं ना कहीं हमें फ़ायदा देने के बजाय दूध नुकसान कर रहे हैं। क्योंकि जो गाय को आप हार्मोन्स के इंजेक्शन लगा रहे हैं तो वो दवाई का असर उसके दूध में भी आ रहा है, और वही दूध जब हमारे बच्चे पी रहे हैं तो उनके अंदर भी हार्मोन्स जो हैं वो बहुत जल्दी चेंज हो रहे हैं। और जब भी हमारे हार्मोन्स जो है स्पीडली चेंज होंगे तो हमारी बॉडी में चेंजेस आएंगे, लड़कियों में डेट जल्दी आनी शुरू हो जाएगी और बॉयज़ में जो है दाढ़ी मूछ जल्दी आएगी उनकी। बहुत से ऐसे चेंजेस हैं जो पेरेंट्स को दिखेंगे कि जो एक चौदह या पंद्रह साल की एज में बच्चों में दिखने चाहिए थे वो आठ नौ साल के एज में ही बच्चों में दिखने शुरू हो जाते हैं। तो ये फ्रेंड्स बहुत बड़ी चिंता का कारण है कि हमें इस चीज़ से अपने बच्चों को बचाना है। हमें ये बिल्कुल आज के डेट में ये नहीं सोचना है कि दूध से बच्चे को कैल्शियम मिलेगा और ज़्यादा से ज़्यादा बच्चों को दूध पिलाएं। हमें इस समय बच्चों को दूध देना बिल्कुल अवॉइड करना होगा, क्योंकि इसमें आज के टाइम में रिसर्च हो रही है, बहुत से डॉक्टर्स साइंटिस्ट भी इस चीज़ को मान रहे हैं कि दूध से जो हार्मोनल चेंजेस बच्चों के अंदर हो रहे हैं उससे जो है बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम्स बढ़ रही हैं। फ्रेंड्स, जहाँ तक कैल्शियम की बात है, फ्रेंड्स वाइट तिल जो है वो बहुत अच्छा सोर्स है कैल्शियम का। आप उसको बच्चे के खाने में ऐड कर सकते हैं, आप खसखस को ऐड कर सकते हैं। और अगर बच्चा आपका तिल को प्रेफर करते हैं, उनको टेस्ट अच्छा लगता है, तो वाइट तिल से भी काले तिल के अंदर कैल्शियम जो है वो काफ़ी ज़्यादा मात्रा में होता है। तो आप फ्रेंड्स इसको क्या कर सकते हैं कि आप वाइट तिल को थोड़ा सा पानी डालकर उसका पेस्ट बना लीजिए। आप धीरे धीरे हर सब्जी के अंदर उसको ऐड करना शुरू कर दीजिए, ताकि बच्चों को पता भी नहीं चलेगा और बच्चों को कैल्शियम की जो मात्रा है वो पूरी मिलनी शुरू हो जाएगी। जो कि एक पेरेंट्स को डर होता है कि हमारे बच्चों की हड्डियाँ कमज़ोर रह जाएंगी या बच्चों को कैल्शियम कैसे मिलेगा अगर हम दूध नहीं देंगे। तो एक कैल्शियम के बहुत सोर्स है फ्रेंड्स, सिर्फ हमने अपने बच्चों के हैबिट्स को सुधारना है। आप तिल जो है, तिल कैल्शियम का बहुत अच्छा सोर्स है, नारियल बहुत अच्छा सोर्स है, नारियल का दूध दीजिए बच्चे को, गिरी दीजिए, आप बच्चे को बादाम भिगो के दे सकते हैं। मूंगफली बहुत अच्छा सोर्स है कैल्शियम और प्रोटीन का। मूंगफली को आप भिगो के उसका पेस्ट आप सब्जियों में ऐड कर सकते हैं, भुनी मूंगफली को आप खाने में ऐड कर सकते हैं। आप पोहा है या आप बच्चे के स्नैक्स में मूंगफली को ऐड कर सकते हैं। तो फिर इस तरह से जब हमारे पास ऑप्शंस इतने सारे हैं तो हम क्यों अपने बच्चों को आज के डेट में, जबकि दूध इतना ख़राब हो चुका है, हम उसी को ही देना चाहते हैं, उसी से ही हमें लगता है कि बच्चों को कैल्शियम मिलेगा।
आई होप फ्रेंड्स आपको ये वीडियो पसंद आया होगा और अगर पसंद आए तो प्लीज़ लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन के बटन को प्रेस करना मत भूलिए। तो मिलते हैं फ्रेंड्स आने वाली वीडियो में। Bye friends.